Hello friends, welcome back to my channel plus study IQ. Friends, आज अपन 18 नवंबर 2020 के CurrentAffairs के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को इस वीडियो में देखेंगे। तो जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और मुझसे मेरे Telegram channel plus study IQ से भी दोस्तों जुड़ सकते हो। तो मैं इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने टेलीग्राम चैनल के लिंक सेंड कर दूंगा, जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही दोस्तों इस वीडियो के जो पीडीएफ को मेरे Telegram channel plus study IQ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा है? दोस्तों यहाँ पे कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसने चार अंतरिक्ष यात्रियों को यहाँ पे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर भेजा है? तो ऑप्शन अपना पहला है नासा, दूसरा है इसरो, यहाँ पे सी ऑप्शन अपना स्पेसएक्स और यहाँ पे डी अपना ऑप्शन क्या है दोस्तों, सी एन एस ए। तो दोस्तों यहाँ पे ये कौन सी संस्था है जिसने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर यहाँ पे चार अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा है? तो इसका अपना ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे सी सही है। तो ये कौन सी संस्था है दोस्तों जिसने इस चार अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा है? तो स्पेसएक्स यहाँ पे दोस्तों ये राइट आंसर है। तो यहाँ पे इसकी डिटेल समझते हैं दोस्तों अपन यहाँ पे। तो इसकी डिटेल में जो स्पेस एस ने दोस्तों पहली बार किसी निजी कंपनी के अंतरिक्ष यान द्वारा जो नासा यानी national aeronautics and space administration के जो चार अंतरिक्ष यात्रियों को, तीन अमेरिकी दोस्तों और एक जापानी को यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर भेजा है दोस्तों। तो कौन है दोस्तों इसमें यात्री चार अंतरिक्ष यात्रियों में से? तो यहाँ पे जो तीन तो अमेरिकी हैं और एक कौन है दोस्तों, एक जापानी अंतरिक्ष यात्री है, जिनको हाल ही में जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर किसने स्पेसएक्स द्वारा भेजे गए हैं। यहाँ पे उन्हें जो कैनेडी स्पेस सेंटर से फाल्कन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया था। तो किस रॉकेट द्वारा यहाँ पे उनके लॉन्च किया गया था? तो जो कैनेडी स्पेस स्टेशन से यहाँ पे फाल्कन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया था। और यहाँ पे इस कैप्सूल को दोस्तों क्या नाम दिया गया है? तो इस कैप्सूल को यहाँ पे रिसाइलेंस इसको नाम दिया गया है। यहाँ पे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो ये कौन सी बैंक है जिस पर यहाँ पे हाल ही में आरबीआई ने एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो अपना ऑप्शन ए कौन फर्स्ट कौन सा है? तो पीएनबी बैंक, सेकंड अपना क्या है आईसीआईसीआई बैंक, या थर्ड क्या है बैंक ऑफ बड़ौदा, और यहाँ पे फोर्थ अपना ऑप्शन क्या है एचडीएफसी बैंक। तो ये दोस्तों कौन सी बैंक पे यहाँ पे आरबीआई ने एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो अपना राइट आंसर कौन सा है दोस्तों? पीएनबी बैंक, यानी जो पंजाब नेशनल बैंक पर दोस्तों यहाँ पे हाल ही में आरबीआई ने एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो यहाँ पे इसकी डिटेल देखते हैं दोस्तों। इसकी डिटेल में भारतीय रिजर्व बैंक ने पंजाब नेशनल बैंक पर भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम जो 2007 का उल्लंघन किए जाने के कारण यहाँ पे एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। और यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो पंजाब नेशनल बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। और यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? तो एस एस मल्लिकार्जुन राव यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ हैं। दोस्तों यहाँ पे जो पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो यहाँ पे 19 मई अठारह सौ चौरानवे में लाहौर के जो पाकिस्तान में इसकी दोस्तों स्थापना की गई थी। ये सबसे पुरानी बैंक है दोस्तों यहाँ पे जो पंजाब नेशनल बैंक। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यू बैंकिंग प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? दोस्तों यहाँ पे हाल ही में जो न्यू बैंकिंग प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो अपना ऑप्शन ए कौन सा है? एसबीआई बैंक के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, बी अपना बैंक ऑफ बड़ो जो इंडिया के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, या फिर पेटीएम के द्वारा, या डी अपना ऑप्शन क्या है एसबीएम बैंक के द्वारा। तो अपना राइट आंसर कौन सा है दोस्तों? यहाँ पे हाल ही में जो न्यू बैंकिंग प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दोस्तों एसबीएम बैंक के द्वारा। यहाँ पे दोस्तों जो स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस, क्या है इसका फुल फॉर्म एसबीएम बैंक का? तो यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस की जो पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी एसबीएम बैंक इंडिया ने न्यू बैंकिंग प्लेटफॉर्म को यहाँ पे लॉन्च करने के लिए फिनटेक नियर बाय के साथ यहाँ पे साझेदारी की है। तो दोस्तों यहाँ पे जो फिनटेक पे नियर बाय के साथ यहाँ पे इसने साझेदारी की है, तो यहाँ पे जो दोनों कंपनियों ने अपने अपने जो ग्राहकों के लिए बुनियादी बैंकिंग समाधान और बेहतर वित्तीय सेवाओं को वितरित करने की दिशा में एक ओपन बैंकिंग नेटवर्क बनाने के लिए यहाँ पे एक समझौता पर यहाँ पे ज्ञापन पर समझौता ज्ञापन पर दोस्तों यहाँ पे हस्ताक्षर किया है। तो यहाँ पे अगर एसबीएम बैंक की बात करें दोस्तों तो एसबीएम बैंक इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में। और यहाँ पे जो एसबीएम बैंक इंडिया लिमिटेड के एमडी और सीईओ कौन है? तो सिद्धार्थ रथ यहाँ पे इसके एमडी और सीईओ हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो एसबीएम बैंक इंडिया लिमिटेड का यहाँ पे परिचालन कब से किया गया था दोस्तों? तो यहाँ पे जो इसका परिचालन 1 दिसंबर 2018 से किया गया था। यहाँ पे अपन नेक्स्ट जिसका एसबीएम बैंक इंडिया लिमिटेड की टैगलाइन क्या है दोस्तों? तो इसकी टैगलाइन है we make banking convenient for you. तो यहाँ पे दोस्तों जो we make banking convenient for you इसका टैगलाइन है। यहाँ पे जो एसबीएम बैंक इंडिया जनवरी 2019 में पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक के रूप में कार्य करने के लिए यहाँ पे भारतीय रिजर्व बैंक से बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त करने वाला भारत का पहला विदेशी बैंक था। दोस्तों ये पॉइंट याद करने के लिए है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक एस के मिश्रा का कार्यकाल कितने दिनों के लिए बढ़ाया गया है? दोस्तों यहाँ पे हाल ही में जो प्रवर्तन निदेशालय के जो निदेशक एस के मिश्रा का कार्यकाल कितने दिनों के लिए बढ़ाया गया है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना ऑप्शन ये तीन माह के लिए, बी छः माह के लिए, या एक वर्ष के लिए, या फिर दो वर्ष के लिए। तो अपना ऑप्शन क्या है दोस्तों? जो हाल ही में जो प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक एस के मिश्रा का कार्यकाल कितने दिनों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो ये बढ़ा दिया गया है दोस्तों एक वर्ष के लिए। यहाँ पे दोस्तों जो केंद्र सरकार ने प्रवर्तन निदेशालय एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के निदेशक संजय कुमार मिश्रा के कार्यकाल को 2018 में जारी किए गए जो नियुक्त आदेश को संशोधित करने के बाद एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे जो उनका कार्यकाल अगले सप्ताह समाप्त होने वाला था, जो इसके बाद यहाँ पे जो ईडी निदेशक का पद कितने वर्षों के लिए रहता है, तो इसका दो वर्षों के लिए इसका कार्यकाल होता है दोस्तों। और यहाँ पे जो प्रवर्तन निदेशालय की स्थापना कब की गई थी, तो इसकी की गई थी एक मई उन्नीस सौ छप्पन में। तो यहाँ पे जो प्रवर्तन निदेशालय की स्थापना कब की गई थी, तो एक मई उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना की गई थी। और यहाँ पे जो प्रवर्तन निदेशालय का मुख्यालय कहाँ पे है, तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, हाल ही में किन बैंकों को विदेशी निवेश लिमिटेड की रेड फ्लैग सूची में शामिल किया गया है? दोस्तों यहाँ पे हाल ही में किन बैंकों को विदेशी निवेश लिमिटेड की रेड फ्लैग सूची में शामिल कर लिया गया है? तो इसका ऑप्शन अपना है H D F C bank, IndusInd bank, I D B I bank और ए एंड बी। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है दोस्तों? तो इसका राइट ऑप्शन है जो हाल ही में किन बैंकों को विदेश निवेश लिमिटेड की रेड फ्लैग सूची में शामिल कर लिया गया है, तो ये कर लिया गया है दोस्तों ए एंड बी को। यहाँ पे जो H D F C bank और इंडसइंड बैंक को यहाँ पे हाल ही में जो विदेशी निवेश लिमिटेड की रेड फ्लैग सूची में शामिल कर लिया गया है। तो अपना ऑप्शन क्या है दोस्तों? ऑप्शन राइट अपना ऑप्शन है ए एंड बी। तो H D F C bank and IndusInd bank को। यहाँ पे दोस्तों इसकी डिटेल को समझते हैं। तो इसकी डिटेल में जो विदेशी पोर्टफोलियो निवे जो निवेशक की लिम, जो लिमिट की निगरानी करने वाली एक प्रणाली ने H D F C bank और इंडसइंड बैंक को यहाँ पे रेड फ्लैग सूची में डाल दिया गया है। और यहाँ पे ये रेड फ्लैग सूची क्या है दोस्तों? ये किसी सूचीबद्ध कंपनी को इस सूची में तब डाला जाता है जब उसके पास विदेशी निवेश उपलब्ध विरासत अनुमेय सीमा तीन परसेंट से कम हो जाती है। तो कब डाला जाता है दोस्तों रेड फ्लैग सूची में? तो जब भी किसी सूचीबद्ध कंपनी को सूची में तब डाला जाता है जब उसके पास विदेशी निवेश उपलब्ध विरासत अनुमेय सीमा तीस परसेंट जो तीन परसेंट से दोस्तों कम हो जाती है। यहाँ पे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, हाल ही में चंद्रावती का निधन हो गया है, वे किस केंद्र शासित प्रदेश की पूर्व राज्यपाल थी? दोस्तों यहाँ पे जो चंद्रावती का हाल ही में निधन हो गया है तो वे किस पूर्व जो किस केंद्र शासित प्रदेश की पूर्व उपराज्यपाल थी? तो ये थी दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन अपना देखते हैं, ए दिल्ली, बी अपना पांडुचेरी, सी अपना चंडीगढ़ या डी अपना लक्षद्वीप। तो यहाँ पे जो हाल ही में जो चंद्रावती का दोस्तों यहाँ पे निधन हो गया है तो वे किस केंद्र शासित प्रदेश की पूर्व उपराज्यपाल थी? तो वे थी दोस्तों यहाँ पे पांडुचेरी की। तो राइट अपना ऑप्शन कौन सा है दोस्तों? तो बी अपना राइट है। तो यहाँ पे जो हाल ही में चंद्रावती का निधन हो गया है तो वे किस केंद्र शासित प्रदेश की पूर्व उपराज्यपाल थी? तो वे थी पांडुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल।
यहाँ पे दोस्तों जो पांडुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल चंद्रावती का हाल ही में निधन हो गया है। उन्होंने दोस्तों यहाँ पे कई बार पहली महिला बनने की उपलब्धि हासिल की है। तो यहाँ पे दोस्तों उन्होंने क्या किया है, उन्होंने अपने जीवन काल में कई बार पहली महिला बनने की उपलब्धि हासिल की है। जैसे पहली सांसद 1977 में बनी थी और पहली एमएलए, पहली मंत्री 1964 से छियासठ और 1972 से ये चौहत्तर। और हरियाणा विधानसभा में यहाँ पे विपक्ष की पहली नेता कब बनी बनी थी दोस्तों? तो उन्नीस सौ बयासी से पचासी में यहाँ पे हरियाणा विधानसभा में विपक्ष की पहली नेता रही थी। और इसके अलावा भी दोस्तों यहाँ पे चंद्रावती ने 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी तक जनता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में भी काम किया था। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेएनयू में स्वामित्व जो दोस्तों हाल ही में जो जेएनयू में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण किसके किसने किया है? तो यहाँ पे अपना ऑप्शन ए देखते हैं, रमेश पोखरियाल निशंक ने, जगदीश कुमार ने, या नरेंद्र मोदी ने, या फिर डी अपना क्या है, नरेश कुमावत ने। तो दोस्तों हाल ही में जो जेएनयू में स्वामी विवेकानंद की जो प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? तो अपना ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या है, नरेंद्र मोदी ने। यहाँ पे सी अपना राइट ऑप्शन है दोस्तों। तो हाल ही में जो नरेंद्र मोदी ने जेएनयू में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण किया है। यहाँ पे इसकी डिटेल को देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नई दिल्ली स्थित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय परिसर में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण किया है। दोस्तों यहाँ पे जो जेएनयू परिसर में स्वामी विवेकानंद की इस प्रतिमा को पूरा करने में मूर्तिकार नरेश कुमावत सात महीने का समय लगा। तो उनको कितना महीने का समय लगा दोस्तों? तो इसमें नरेश कुमावत को यहाँ पर सात महीने का इनको समय लगा दोस्तों इस मूर्ति को बनाने में। और यहाँ पे इस कार्यक्रम में यहाँ पे केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और जेएनयू के जो कुलपति जगदीश कुमार भी उपस्थित रहे। तो यहाँ पे जो जेएनयू के कुलपति कौन है दोस्तों? तो जगदीश कुमार यहाँ पे जेएनयू के जो कुलपति हैं। और शिक्षा मंत्री कौन है दोस्तों अपने देश में? तो रमेश पोखरियाल यहाँ पे निशंक यहाँ पे शिक्षा मंत्री हैं इंडिया के। यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता जो मासाओशी कोशिबा का निधन हो गया है, वे किस देश की थे? तो दोस्तों यहाँ पे जो हाल ही में जो नोबेल पुरस्कार विजेता मासाओशी कोशिबा का यहाँ पे निधन हो गया है दोस्तों, तो वे किस देश के थे? तो अपना यहाँ पे ऑप्शन क्या है दोस्तों? ऑप्शन ए अपना है चीन, बी अपना जापान, सी अमेरिका या डी अपना म्यांमार। तो ये किस देश के थे दोस्तों? यहाँ पे जो नोबेल पुरस्कार विजेता मासाओशी कोशिबा का हाल ही में जो निधन हो गया है, तो वे अपना थे जापान के। तो अपना ऑप्शन कौन सा है दोस्तों राइट? तो बी ऑप्शन अपना सही है। तो ये जापान के थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। यह है दोस्तों यहाँ पे कौन है? मासाओशी कोशिबा, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों यहाँ पे इसकी डिटेल समझते हैं। तो जो ब्राह्मणीय न्यूट्रियो जो न्यूट्रो न्यूट्रिनो की खोज के लिए यहाँ पे दोस्तों वर्ष 2002 का नोबेल पुरस्कार साझा करने वाले भौतिकी विज्ञान मासाओशी कोशिबा का हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों यहाँ पे किस लिए दिया गया था? तो जो ब्राह्मणीय जो न्यूट्रिनो की खोज के लिए यहाँ पे 2002 का नोबेल पुरस्कार दिया गया था दोस्तों इन्हें भौतिकी का, और जिनका हाल ही में निधन हो गया है। और जो कोशिबा के सबसे प्रसिद्ध खोज में मध्य जापान की एक खदान में स्थित एक विशाल डिटेक्टर का उपयोग करके एक दूर के सुपरनोवा विस्फोट से न्यूट्रिनो का पता लगाया था। तो यहाँ पे न्यूट्रॉन का किसने पता लगाया था दोस्तों? तो यहाँ पे जो खदान में स्थित एक विशाल डिटेक्टर का उपयोग करके यहाँ पे दूर सुपरनोवा विस्फोट से न्यूट्रॉनों का यहाँ पे पता लगाया था दोस्तों इन्होंने। और यहाँ पे जो कोशिबा टोक्यो विश्वविद्यालय में एक प्रतिष्ठित प्रोफेसर थे। तो दोस्तों यहाँ पे किस पर पद पर थे दोस्तों? तो ये कोशिबा टोक्यो विश्वविद्यालय में एक प्रतिष्ठित प्रोफेसर थे। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में pro A N Bhaduri memorial lecture award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों यहाँ पे हाल ही में प्रोफेसर जो professor A N Bhaduri memorial lecture award 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है दोस्तों डॉक्टर सुसंता कर को। यहाँ पे दोस्तों जो डॉक्टर सुसंता कर को वरिष्ठ वैज्ञानिक आणविक पराविज्ञान और इम्यूनोलॉजी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान यानी जो सी एस आई आर और सी डी आर आई को यहाँ पे society of biological chemist India Bengaluru द्वारा जो professor N Bhaduri memorial lecture award 2020 से सम्मानित किया गया है।
दोस्तों यहाँ पे यह पुरस्कार उन्हें दिया जाता है जो किसे दिया जाता है, तो यह पुरस्कार उन्हें लीशमैनियो डोनोवानी की जो जीवन रक्षा पद्धति को परिभाषित करने के लिए उनके योगदान के लिए दिया गया है। तो किस लिए दिया गया है दोस्तों यह पुरस्कार उन्हें? तो जो लीशमैनिया डोनोवानी की जीवन रक्षा पद्धति को परिभाषित करने के लिए उनके योगदान के लिए यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे लीशमैनिया डोनोवानी के बारे में समझते हैं तो लीशमैनिया डोनोवानी एक प्रकार का प्रोटोजोआ परजीवी है दोस्तों, जो मैक्रोफेज और, और आंत के लीशमैनियासिस यानी काला आजार के प्रेरक एजेंट को संक्रमित करता है। दोस्तों यहाँ पे जो लीशमैनिया डोनोवानी क्या है, तो लीशमैनिया डोनोवानी यहाँ पे एक प्रकार का क्या है, प्रोटोजोआ परजीवी है, जो मैक्रोफेज और आंत के जो लीशमैनियासिस यानी काला आजार के प्रेरक एजेंट को संक्रमित करता है। फ्रेंड्स इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. Thank you so much friends.